Assalamu viewers, my name is Rizwan Cheema. Welcome back with another video. This video is about Lahore Smart City और इस वीडियो में जो आपको सिक्स मंथ्स की डेवलपमेंट की पहले टाइम लैप्स हैं, पहले वन मिनट में वो एक्सप्लेन करूंगा, आप देख सकते हैं इस वक्त साइट पे। और सेकेंडली इसकी जो लीगल स्टेटस, नंबर थ्री जो इसके लॉन्च प्रोडक्ट्स हैं। सबसे पहले बात करते हैं लीगल स्टेटस की। Lahore smart city is the only society in Lahore region जिसको लेस देन 45 डेज़ के टाइम फ्रेम में Lahore डेवलपमेंट अथॉरिटी जो respective government concern government authority है उससे एनओसी इशू हुआ। सेकंड जो इसमें प्रोडक्ट्स लॉन्च की गई थी इनिशियली, पाँच मरला, दस मरला और एक कनाल के रेजिडेंशियल प्लॉट्स फर्स्ट फेज़ में और सात मरला और बारह मरला के रेजिडेंशियल प्लॉट्स सेकंड फेज़ में लॉन्च किए गए थे। बात करेंगे जो पहले फेज़ में रेजिडेंशियल प्लॉट्स लॉन्च किए गए थे तो उसमें एग्जांपल के तौर पे कनाल का प्लॉट आप देख लें तो कनाल का प्लॉट इस वक्त मार्केट में around six hundred to six hundred fifty thousand rupees premium profit या ओन कह लें इस पे अवेलेबल है रीसेल में विद इन सिक्स मंथ्स। और अगर हम बात करें कमर्शियल प्लॉट्स की जो लास्ट वीक लॉन्च किए गए हैं, उन कमर्शियल प्लॉट्स पे इस वक्त जो प्रीमियम जिन मेंबर्स ने प्लॉट ले लिए हैं उस वक्त प्रीमियम है one point two million to one point three million premium चार मरला कमर्शियल प्लॉट पे। और अगर हम बात करें आठ मरला कमर्शियल प्लॉट पे तो उस पर eight hundred thousand to nine hundred thousand rupees यानी आठ लाख से नौ लाख रुपया प्रीमियम पे करके आप वो कमर्शियल प्लॉट्स ले सकते हैं। अब क्या रीज़न है कि एक प्रोडक्ट लॉन्च होती है विद इन सिक्स मंथ उस पर प्लॉट्स पे प्रीमियम जैसे 1.2 मिलियन प्रीमियम की बात करें, 1.3 मिलियन प्रीमियम की बात करें, ओन की बात करें, तो वो लोगों को पे करके लोग फिर भी बाय कर रहे हैं। उसकी रीज़न ये है कि lahore smart city की लोकेशन। नंबर वन अगर देखें तो lahore smart city की आप जो इस वक्त स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं ये lahore smart city का ईस्टर्न बाईपास है। आपको बैकग्राउंड में जो नेशनल हाईवे एन एच फोर्टी फाइव यानी जी टी रोड प्लस आपको बैकग्राउंड में काला शाह काकू interchange जो नज़र आ रहा होगा। अब ये काला शाह काकू जो interchange प्लस टोल प्लाजा है, यहाँ से कनेक्टिविटी जो मोटरवे एम टू की अराउंड one point two one point three kilometre की कनेक्टिविटी है M two Lahore Islamabad motorway की। और यही आगे जो ईस्टर्न बाईपास है कनेक्ट करता है एम इलेवन Lahore सियालकोट मोटरवे से। और lahore smart city की एग्जैक्ट राइट साइड पे जो है वो है G T road national highway forty five. इस तीन जो मेन पाकिस्तान में सबसे प्रीमियम रोड्स होते हैं उन प्रीमियम रोड्स के संगम में वाक़ lahore smart city आज की डेट में जो हिट होने की सबसे बड़ी वजह है वो उसकी डेवलपमेंट है। Number one location, number two development. Development अगर आप कंपेयर कर लें, लेफ्ट साइड वाली विंडो में आपको जो फुटेज नज़र आ रही है ये आज की डेट की करंट फुटेज है, यानी कि थर्टीएथ ऑफ अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी वन की फुटेज है। और राइट साइड वाली विंडो में जो आपको फुटेज नज़र आ रही है ये आज से एग्जैक्ट छः माह पुरानी फुटेज है। अब कंपैरिजन करके देख सकते हैं कि पहले यही वाला एरिया बिल्कुल रॉ लैंड, ग्रीन लैंड, कुछ भी डेवलपमेंट यहाँ पे नहीं हुई थी। और आज अगर आप साइट पे विजिट करते हैं, साइट पे विजिट करते हैं क्या मतलब आप लेट से जी Lahore काला शाह काकू बाईपास को क्रॉस करते हैं और ईस्टर्न बाईपास पे जैसे ही मूव करते हैं तो लेफ्ट साइड पे जितनी आपको साइट नज़र आती है वो सारी lahore smart city की साइट है। अब lahore smart city की साइट पे इटसेल्फ अगर डेवलपमेंट किसी ने इटसेल्फ जाके देखनी हो तो वो इस वीडियो की मदद से भी देख सकते हैं। बट अगर आप पर्सनली विजिट करना चाहते हैं तो आपको साइट के अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप बस lahore smart city जब काला शाह काकू interchange क्रॉस करेंगे, आप लेफ्ट साइड पर गाड़ी रोकें और आप पूरी डेवलपमेंट जो साइट की है वो आपको विजिबल है।
साइट पे इस वक्त जो चीज़ें बन रही हैं उनमें थ्री मेजर रोड्स हैं जिनकी कारपेटिंग का भी काम हो रहा है, जिनका एसफाल्ट तक काम हो गया है, उसके ऊपर ब्लैक टॉप अभी हो रहा है और उसके बाद कारपेटिंग काम हो रहा है। नंबर फोर जो नंबर इसमें जो नेक्स्ट डेवलपमेंट हो रही है वो है रेजिडेंशियल प्लॉट्स की, जिनका सोसाइटी का क्लेम है कि अर्ली 2022 फर्स्ट और सेकंड क्वार्टर में हम बहुत सारे रेजिडेंशियल प्लॉट्स, मेजर नंबर में नहीं लेकिन एक नंबर होगा रेजिडेंशियल प्लॉट्स का जिनका पोजेशन ऑफर कर दिया जाएगा। और इस वक्त साइट पे जो अपने हेड ऑफिसेज हैं उनकी कंस्ट्रक्शन पे काम हो रहा है, जो होपफुली अगले दो से तीन माह में कंस्ट्रक्शन मुकम्मल हो जाएगी। ये जो मेन बुलेवर्ड आपको नजर आ रहा है इसकी विड्थ है 150 फीट और इसके लेफ्ट साइड पे जो आपके स्ट्रीट लाइट्स नजर आ रही हैं इन पे काम हो चुका है, प्लस प्लांटेशन पे काम हो रहा है और जो बाकी रेलेवेंट चीज़ें होती हैं रिगार्डिंग द डेवलपमेंट उन पे काफ़ी तेज़ी से काम हो रहा है। आने वाले दिनों में lahore smart city में प्रोडक्ट, ज़ाहिर सी बात है कि एक सोसाइटी जब स्टार्ट हुई है तो इसमें प्रोडक्ट जो सोसाइटी ने लॉन्च किए हैं अब उनके रिजल्ट्स को देखते हुए उनके जो अभी मार्केट में ऑन चल रहा है उस लिहाज से सोसाइटी ट्राई करेगी कि इनको as soon as possible deliver किया जाए ताकि एक ट्रेडमार्क सेट हो कि मार्केट में lahore smart city product launch किया गया और उसको विद इन नो टाइम डिलीवर कर दिया गया। अब इसको लोग कंपेरिजन अगर करें capital smart city से तो जो दोनों में एक फ़र्क आता है, कोर डिफरेंस आता है, वो आता है लैंड का डिफरेंस। lahore smart city अगर आप लैंड देखते हैं तो lahore smart city की प्रॉपर एक लेवल लैंड है। smart city की जो इस्लामाबाद की जो लैंड है वो उसकी टेरेन जो है वो ऊंची नीची टेरेन है और उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा एक डेवलपमेंट की पेस जो है उसमें फ़र्क आता है। यानी कि capital smart city में डेवलपमेंट करने के लिए पहले जो सबसे कोर डिफरेंस होता है प्लॉट की 50% डेवलपमेंट तो इसी बात पे होती है कि अर्थ वर्क कितना करना है उस पर। अर्थ वर्क से मुराद के नीचे जो कटिंग फिलिंग वाला काम होता है। lahore smart city में ऑलरेडी जो सारी लैंड है वो लेवल लैंड है। सोसाइटी ने सिर्फ इसकी डेवलपमेंट जो इनिशियल स्टार्ट करनी है, सिर्फ जो कोर स्टेप है इसके डेवलपमेंट में रोड्स का बनना, sewerage, optical fibre, underground electricity and other facilities, इन चीज़ों को प्रोवाइड करना है। और इसके अलावा साइट ने यहाँ पे अपने ऑफिस वगैरह जब साइट पे स्टार्ट होंगे और बाकी जब कुछ प्लॉट्स का पोजेशन होगा, वो रेजिडेंशियल हो या कमर्शियल हो, तो साइट पे बहुत जल्दी आपको एक प्रॉपर मार्केट बनी हुई नजर आएगी। So viewers, this was it from today. अगर आपको lahore smart city में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए हो तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, plus nine two three four five double nine double nine double eight one. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। ये एक, सिर्फ एक साइड की फुटेज थी, मैं इंशाल्लाह आने वाले दिनों में किसकी तीन चार वीडियोज़ और पोस्ट करूँगा जिससे आपको इसकी बाकी साइड की फुटेज भी देखने को मिलेगी। rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।